nasa की जेम्स वेब टेलीस्कोप ने पहली बार ऐसी तस्वीर दिखाई है। यह बिल्कुल किसी फाइटर जेट जैसा दिख रहा है। वर्ष 2000 यानी 23 साल पहले वैज्ञानिकों ने इस तारे की खोज की थी, जिसे एच एच के नाम से जाना जाता है। आकाश में टिमटिमाने वाले असंख्य तारों के निर्माण की प्रक्रिया हम पढ़ते और सुनते आए हैं, लेकिन nasa की जेम्स वेब टेलीस्कोप ने पहली बार ऐसी तस्वीर दिखाई है जब 4.6 अरब वर्ष पहले किसी तारे का जन्म हुआ होगा। यह तस्वीर एक तारे की है जो साल दर साल अपना रूप बदल रहा है। यह बिल्कुल किसी फाइटर जेट जैसा दिख रहा है। वर्ष 2000 यानी 23 साल पहले वैज्ञानिकों ने इस तारे की खोज की थी, जिसे एच एच दो सौ के नाम से जाना जाता है। यह तारा पचास हजार साल पुराना है, जो कि space की दुनिया में बहुत कम माना जाता है।